तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि होने वाला है ICC academy academy summer T20 cup, जो कि आज से सीरीज स्टार्ट हो रहा है। पीबीडी और एफएम के बीच में खेला जाना है। इंपॉर्टेंट मैच है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे, सारा कुछ समझोगे, पूरे डिटेल से मैं हर प्लेयर का स्टैट्स आपको बताऊंगा। उसके बाद फिर आप आकर के ड्यूलेंट पे टीम वगैरह हम लोग मिलकर के डिस्कस करेंगे, ताकि मैं आपको वहाँ पर स्टैट्स वगैरह इस ढंग से समझा दूँ ना कि कौन-कौन से प्लेयर के क्या-क्या रिकॉर्ड हैं, ताकि आपको समझ में आ जाए ढंग से कि कौन से प्लेयर को हम लोग को अपने स्मॉल लीग में और कौन से प्लेयर को हम लोग को ग्रैंड लीग में रोटेट करना चाहिए। सारा कुछ यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पूरे वीडियो को अगर आप जब तक ध्यान से देखोगे नहीं भाई, तब तक तो परेशानी बढ़ने ही वाली है, ठीक है। तो पूरे वीडियो को आप ध्यान से देखते चलना, समझते चलना। मैं तो बारीकी से आपको समझाता भी चलूँगा। I hope आप समझोगे और इस मैच को हम लोग विन कर जाएंगे। एकदम कंफर्म बता रहा हूँ कि विन कराऊँगा ही कराऊँगा, ठीक है। Because मैंने सारे प्लेयर के स्टैट्स वगैरह निकाल लिए हैं और कौन-कौन से प्लेयर क्या-क्या परफॉर्मेंस करने वाले हैं, सारा कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं बता दूं कि एक वीडियो मेरे चैनल पे पहले से ही अपलोडेड है माइनर लीग टी ट्वेंटी का ए एफ आई और एम ए वाई के बीच में, तो जाकर के ये मैच को चेकआउट कर सकते हो इस वीडियो को देखने के बाद। उसके बाद हंड्रेड ओमेन का वीडियो तो नहीं आएगा, बट मैं मैच कवर करूँ या ना करूँ आप कमेंट में बताओ। अगर आपको इस मैच की टीम चाहिए तो कमेंट जितने ज़्यादा गिरेगा, ठीक है। अगर आपको नहीं लिखना है ना कि आपको इस मैच की टीम कैसे चाहिए, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस कमेंट में आप यस लिख दो, मैं समझ जाऊंगा कि आपको इस मैच की टीम चाहिए, ठीक है भाई साहब। तो चलो अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। उसका फिर माइनर लीग टी ट्वेंटी के दो मैचेज हैं, तो यही दोनों में से किसी एक मैच का वीडियो आएगा मेरे इसी चैनल पे। उसके बाद फिर देखो माइनर लीग टी ट्वेंटी के फिर और भी मैचेज हैं, नीचे देख लो बहुत सारे मैचेज हैं यार आज, ठीक है। तो हम लोग बहुत सारे मैचेज फॉलो भी करने वाले हैं, तो पूरे वीडियो को आप देखते चलना। अभी के लिए हम लोग इस मैच के ऊपर फोकस करते हैं, दोनों टीमों का हर प्लेयर का स्टैट देखेंगे, उसका फिर आकर के डेवलपमेंट टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। तो चलो आते हैं हम लोग स्टैट्स के ऊपर, पहले ढंग से स्टैट डिस्कस करते हैं, उसके बाद फिर आकर के हम लोग डेवलपमेंट टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। तो देखो इनके टीम में यार इतने बहुत इतने सारे प्लेयर भरे पड़े हैं ना कि क्या ही बताऊँ मैं। सारे प्लेयर का स्टैट्स निकालते निकालते मुझे मेरे बहुत हालत ख़राब हो गया। और देख लो ये सारे प्लेयर हैं पूरे इनके स्क्वाड में, सारे प्लेयर का मैं स्टैट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो अभी तक अगर आप हमारे telegram channel से अगर ज्वाइन नहीं हुए हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram का, जल्दी से जाओ आज जा करके ज्वाइन कर लो हमारे telegram channel, ठीक है। चलो अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि कौन-कौन से प्लेयर इनके तरफ से क्या-क्या परफॉर्मेंस करते हुए दिख रहे हैं, जो कि रिसेंटली इनका जो परफॉर्मेंस रहा है हर मैच में, ठीक है, वो यहाँ पर मैंने लिख रखा है कि ये सारे प्लेयर आपको ये ये परफॉर्मेंस इनका रहा है, तो उस बेसिस पे हम लोग ट्राई करने वाले हैं। अब यहाँ से देखो रिजवान अली बारह रन, ग्यारह रन एक विकेट, चालीस रन जीरो विकेट, उनहत्तर रन एक विकेट, अठारह रन एक विकेट। तो बैटिंग बॉलिंग दोनों बंदा करेगा, आपके लिए अच्छा खासा पिक रहेगा, कैप्टन की डिफॉल्ट चॉइस रहेगा, तो अपने टीम में ट्राई कर लेना। अदनान उल मुल्क नवाब मुझे कुछ खास नहीं लगा। देखो बहुत सारे प्लेयर हैं, सारे प्लेयर के बताते बताते वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो मैं जल्दी जल्दी ये बताऊंगा कि आपको अपने टीम में ट्राई करना है या नहीं करना है, ग्रैंड लीग में करना है, स्मॉल लीग में करना है, मैं डायरेक्ट ये बताते चलूँगा, ठीक है, ताकि वीडियो लंबा ना हो।
बाबर गजनफार एक मैच में इकतालीस रन का पारी है, उसके अलावा कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, तो आप इनको ग्रैंडली भी फोकस कर सकते हो। सलमान बाबर विकेट कीपिंग से दिखेगा, उनतीस सात दस एक रन एक विकेट है, तो इनका भी कुछ खास नहीं है, सिर्फ उनतीस रन को छोड़कर, तो इनको भी आप ग्रैंडली में फोकस करना। मोहम्मद इरफान द्वितीय, देखो ये दो पॉइंट लगा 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 हुआ है ना, तो ये दो है, ठीक है, तो इनको आप अपने टीम में ट्राई कर ही लेना, because देखो दो विकेट दो विकेट और प्लस बंदा पच्चीस रन का पारी भी खेल रखा है, तो समझ सकते हो बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा खासा कर सकता है। ज़्यादातर ये आपको बॉलिंग से ही पॉइंट देगा, बैटिंग से आप ज़्यादा इनसे उम्मीद मत रखना, लेकिन अच्छा खासा बॉलर है, ठीक है भाई साहब। उसके बाद फिर हम लोग आते हैं सुलेमान खालिद पे। देखोगे तो यहाँ नौ उनचालीस तेईस बाईस सात अच्छा खासा प्लेयर है, एवरेज पिक आपके लिए बनेगा, खेलेगा तो अपने टीम में जरूर रखना। सलमान शाहिद खेलेगा भी तो ग्रैंडली फोकस करना। मोहम्मद इमरान द्वितीय तृतीय, ठीक है, विकेट कीपर में आपको मिलेगा, तैंतालीस अड़तीस का पारी खेल रखा है, अच्छा खासा प्लेयर है और इसके पहले कुछ खास नहीं है, तो देखेंगे अगर खेलेगा तो फिर अपनी टीम में जगह बन पाएगा तो रोटेट करेंगे। फरहान बाबर विकेट कीपिंग सेक्शन आपको दिखेगा, आपको अपने टीम में इनको ले ही के चलना है किसी भी हालत में, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, because आपके लिए सबसे बेस्ट प्लेयर ये बनने वाला है भाई साहब, ठीक है। अब्दुल्ला अजहर भाई साहब ये बैटिंग बॉलिंग बहुत तगड़ा वाला करता है, तो अपने टीम में इनको आंख बंद करके रोटेट कर लेना, अच्छा खासा प्लेयर है और आपको इस मैच में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। इरफान अली के स्टैट्स मुझे नहीं मिले हैं, कुछ खास प्लेयर भी नहीं है। साकिब मनसद भाई साहब ये विकेट टेकर बॉलर है, आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, अपनी टीम में आंख बंद करके ले चलना। अरसलान जावेद ये भी अच्छा खासा बॉलर है। देखो इतने सारे तो प्लेयर हैं, सारे के सारे तो खेलने वाले हैं नहीं, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैं यहाँ पर से आपको बताता चल रहा हूँ कि ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं। दानिश कुरैशी कुछ खास नहीं है, ग्रैंडली में फोकस करना है। रिसेंटली सारे प्लेयर का मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड दे रखा है आपको कि जो जो प्लेयर रिसेंटली जो परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं उसमें सारा मैंने यहाँ पर डाल रखा है आपको। फरहान अहमद दो रन जीरो विकेट, एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट, तो ये भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, ओके ओके, एक आध दो विकेट आपको निकालता हुआ दिख सकता है। असफंदर खान बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है, लेकिन ज़्यादातर आपको बैटिंग से ही यहाँ पे इनसे उम्मीद रखना, बॉलिंग से आपको ज़्यादातर उम्मीद मत रखना। और भी इनका बैटिंग अगर ऊपर जाएगा तो ही मैं इनको अपनी टीम में रोटेट करने वाला हूँ। मोहम्मद अली द्वितीय कुछ खास नहीं है, ग्रैंडली में फोकस करो। अटाउर रहमान का स्टैट्स मुझे मिला नहीं है। वाजिद खान अगर मिल जाता है तो मैं स्टैट telegram पे आपको शेयर कर दूंगा। वाजिद खान देखो तो पंद्रह रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट, सात रन जीरो विकेट, सात रन दो विकेट, पच्चीस रन दो विकेट, तो ये भी बहुत तगड़ा वाला बॉलर है, अच्छा खासा प्लेयर आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, अपनी टीम में आंख बंद करके रोटेट करके चल सकते हो। सैयद एम सकलेन के बारे में बात करेंगे तो भाई साहब इनका कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है, आप इनको सीधा सीधा ग्रैंडली भी फोकस कर सकते हो या फिर चाहते हो अपनी टीम में ट्राई करना तो कर सकते हो एट your own risk. उसके बाद हैदर अली बर्ड मुझे कुछ खास नहीं लगा तो इनको ग्रैंडली में फोकस करो। मोहम्मद यासिर के बारे में बात करें तो एक विकेट एक विकेट, चार रन एक विकेट, तो अच्छा खासा प्लेयर है, कैप्टन भी है इस टीम का, तो कभी भी बॉलिंग करने आ सकता है और अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिख सकता है। और बाकी यहाँ से फारूक अब्बास काजमी खेलेगा भी तो आप ग्रैंडली में ही फोकस करना। तो दोस्तों यहाँ से मैंने आपको डिटेल से सारा कुछ डिटेल से बता दिया है। I hope आप समझ गए होंगे कौन कौन से प्लेयर आपके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो अगर अभी तक किए नहीं हो तो, because देखो इतनी सारी मेहनत करने के बाद आपसे छोटा सा एक लाइक मांग रहा हूँ। फिफ्टी प्लस लाइक कर दोगे तो कंफर्म देखो मैं आपको इस मैच को विन कराऊंगा, because देखो लाइक्स आने से बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो जाता हूँ और टीम भी अच्छी बनती है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जरूर जुड़ जाना, because इसी तरह के तीन चार वीडियो रोज़ हमारे चैनल पर अपलोड होते हुए आपको दिखने वाले हैं। तो चलो अब हम लोग यहाँ से जो नेक्स्ट टीम है इसके बारे में जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। तो देख लो ये भी इनके टीम में भी बहुत सारे प्लेयर हैं भाई, इनके भी प्लेयर के बारे में जल्दी जल्दी हम लोग डिस्कस करेंगे, वीडियो लंबा ना हो ताकि मैं आपको पूरे डिटेल से बताता चलूँ। तो यहाँ से देखो अली शान सराफू हैं, पचास ग्यारह का पारी है, कुछ खास नहीं है इनका रिकॉर्ड, तो आप इनको ग्रैंड लीग फोकस कर सकते हो। अमजद गुल अपने टीम में ट्राई कर लेना, बैटिंग बॉलिंग दोनों तगड़ा वाला कर लेता है अमजद गुल द्वितीय को, ठीक है, ये थोड़ा सा दिमाग में रखना आप, बहुत अच्छा खासा ये प्लेयर है। उसका बाद अंसार खान तेरह पच्चीस अड़तालीस छियालीस, बहुत अच्छा प्लेयर है, अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, खेलेगा तो अपने टीम में तो कंफर्म पिक ट्राई कर ही लेना। उसके बाद फिर अगर मैं बात करूं दोस्तों तो मोहम्मद उस्मान सेकंड है, एक रन एक विकेट, पंद्रह रन दो wicket, zero run zero wicket, सात रन, तो मतलब इनका कुछ खास नहीं है, ओके ओके परफॉर्मेंस है, आप ग्रैंडली में रोटेट करो। उसके बाद है सैयद शाह के बारे में तो तेईस दस ग्यारह दस पचपन रन एक विकेट, तो इनका भी कुछ खास मुझे नहीं लगा है, सिर्फ एक मैच को छोड़कर पचपन रन एक विकेट है उनका, उसमें बाकी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, तो ग्रैंडली फोकस करो। अब्दुल शकूर भी कुछ खास यहाँ पर कर नहीं पा रहे हैं। मोहम्मद जोरा विकेट कीपर सेक्शन से आपको दिखेंगे, बट यहाँ पर भी इनका सिर्फ बयालीस रन का छोड़कर कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, ग्रैंडली में फोकस करो दोस्तों। सेफ जंजुआ के बारे में अगर मैं बात करें तो इनका इनका भी कुछ खास नहीं है, एक दो विकेट तो मिला है इनको, एक एक विकेट, लेकिन कुछ खास इनका रिकॉर्ड है नहीं। आदिल मिर्जा को भी आप ग्रैंड लीग में ही फोकस कर सकते हो। उमेर अली के बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखो अट्ठाईस रन तीन विकेट, दो रन दो विकेट, तेरह run zero wicket, zero run zero wicket, अच्छा खासा प्लेयर है, आपके टीम में होने चाहिए और परफॉर्मेंस आपको अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा। हैदर अली फर्स्ट बहुत तगड़ा वाला बॉलर है भाई, दो तीन विकेट जीरो विकेट तीन विकेट, अपनी टीम में इनको रोटेट करके चल ही लेना किसी भी कीमत पे, बहुत अच्छा वाला प्लेयर है और आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ भी दिखेगा। मतीउल्ला खान मुझे कुछ खास नहीं लगा तो इनको आप ग्रैंडली में फोकस कर सकते हो। मोहम्मद अजहर के बारे में अगर मैं बात करूं, देखो पंद्रह रन जीरो विकेट है, तीन विकेट है, एक विकेट है और ओके ओके परफॉर्मेंस है, at your own risk try करना चाहते हो तो कर लेना। मोहम्मद मुदस्सर के बारे में बात करें तो कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ विकेट टेकर बॉलर है, खेलेगा तो मेरे टीम के कंफर्म पिक रहेगा। और भी मैं पहले बॉलिंग करेगा तो और मैं इनको इंपॉर्टेंट तवज्जो ज़्यादा दूंगा अपने टीम में ट्राई करने का। चौदह रन एक विकेट, दो विकेट और यहाँ पर एक विकेट है, तो बंदा बहुत तगड़ा वाला है, अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अकीफ राजा मुझे कुछ खास नहीं लगा। आर्यन लकरा अगर देखोगे तो चौरासी सैंतीस एक विकेट, तो बहुत ही तगड़ा वाला बैट्समैन है, अपने टीम में इनको आंख बंद करके रोटेट, रोटेट करके चल सकते हो। रोहन मुस्तफ़ा कैप्टन है इस टीम का, अच्छा खासा प्लेयर ये भी है, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करोगे, इनको भी अपने आँख आँख बंद करके अपनी टीम में लेकर के चल लेना। उसके बाद तसावर जम्मू, दो विकेट एक विकेट एक विकेट, अच्छा खासा प्लेयर है, अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और जवार फारिद चार विकेट एक विकेट और यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो, तो बाकी यहाँ पर इनका कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है दोस्तों, तो small league as well as grand league दोनों में आप रोटेट करके चल सकते हो। तो ये तो बात हो गई दोनों टीमों के हर प्लेयर का स्टैट्स। अब हम लोग चलते हैं जल्दी से ड्रीम टीम के ऊपर और वहाँ चल के ड्रीम का टीम क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग स्मॉल लीग की टीम जल्दी से डिस्कस करेंगे एक एक चीज़ बारीक बारीकी से।
देखो यहाँ से अगर अब्दुल शकूर तो कुछ खास कर नहीं पा रहे तो मैं तो इनको ज़्यादा बोलूँगा नहीं, बॉलिंग सिलेक्शन इनका हाई है बट ज़्यादा मैं हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं। सलमान बाबर ठीक ठाक ओके ओके परफॉर्मेंस है। यहाँ से आपको जो ये बंदा है ना फरहान बाबर, अगर ये खेलता है तो अपने टीम में आंख बंद करके रोटेट कर लेना, अच्छा खासा प्लेयर आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिख सकता है। बैटिंग सेक्शन में बात करेंगे तो ये रिजवान अली आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, अमजद गुल इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, उस्मान बनेंगे। उसके बाद एस खालिद कुछ खास नहीं है, सराफू कुछ खास नहीं है। उसके बाद फिर मैं यहाँ से अगर बात करूँ तो अंसार खान को आप ट्राई कर सकते हो, जो कि आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करता हुआ दिख सकता है। बाकी यहाँ से कोई खास प्लेयर है नहीं दोस्तों। अब हम लोग आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पे, तो रोहन मुस्तफ़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। उसके बाद फिर वाजिद खान है, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। आर्यन लकरा है, इनको आप ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ से आ, कोई खेलेगा तो आप ग्रैंडली में फोकस करना। उसके बाद फिर हम लोग आते हैं तो बॉलिंग सेक्शन पे हम लोग लेंगे उस्मान अली को, जो कि आपके उमेर अली को सॉरी, तो आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। दानिश कुरैशी कुछ खास इनका रिकॉर्ड मुझे लगा नहीं है। साकिब मनसद को ट्राई कर लो, ये आपके लिए अच्छा खासा पिक बन सकता है। उसके बाद फिर अगर यहाँ से देखोगे ना तो मतीउल्लाह खान है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो, अच्छा खासा बॉलर है। लेकिन यहाँ पर मैं लेकर के जाऊँगा मोहम्मद मुदस्सर अली के साथ, ठीक है। अभी के लिए ये टीम है, मैं फाइनल टीम तो मैं अभी नहीं बता सकता because toss के बाद बहुत कुछ चेंज होगा मेरी टीम में, तो जो कुछ भी चेंज होगा मैं आपको फाइनल टीम telegram पे बता दूंगा। तो telegram से जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो जल्दी मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।